कुलबेली में आपका स्वागत है यहां आप सुनेंगे बाल कहानिया, इतिहास के रुमान्चक किस्से और हमारी संस्रिती से जुड़ी मज़ेदार बाते मैं हूँ आपका होस्ट प्यानेश और आज मैं लेके आया हूँ अकबर भीरबल का एक मज़ेदार किस्सा जिसका नाम है तीन रुपए तीन सवान एक दिन अकबर बादशाह के दरबारियों ने बादशाह से शिकायत की हुजूर आप सब प्रकार के काम वीरबल को ही सौब देते हैं क्या हम कुछ भी नहीं कर सकते बादशाह ने कहा ठीक है मैं अभी इसका फैसला कर देता हूँ उन्होंने एक दरबारी को बुलाया और उससे कहा मैं तुम्हें तीन रुपए देता हूँ उनकी तीन चीजें लेके आओ हर एक की कीमत एक रुपए होनी चाहिए पहली चीज यहां की होनी चाहिए दूसरी चीज वहां की होनी चाहिए तीसरी चीज न यहां की हो न वहां की हो दरबारी तुरंट बाजार गया दुकानदार के पास जाकर उसने उससे ये तीनों चीजें वागी दुकानदार उसकी बात सुनकर हसने लगा और बुला ये चीजे कहीं भी नहीं मिल सकती उं तीन चीजों को दर्बारी ने अनेक दुखानों पर खोजा लेकिन जब उसे तीनों चीजें कहीं भी नहीं मिली तो निराश होकर दर्बार बे लाट आया उसने बादशाह अकavour को आकर गतायām ये तीनों चीजें किसी भी कीमत पर कहीं भी नहीं मिल सकती अगर वीरबल ला सकें तो जानेंगे अकबर बात्शाह ने वीरबल को घुलावा भीजा उन्हें पूरी बात बताई और कहा जाओ ये तीनों चीजें लेके आओ वीरबल ने कहा अगले दिन जैसे ही बीरबल दर्बार में आए तो बादशाह अकबर ने पहले दिन वाली बात को याद बिलाते में कहा क्यों क्या हमारी चीजे ले आए बीरबल ने फौरण कहा जी हाँ मैंने पहला रुप्या एक पकीर को दे दिया जो वहां से भगवान के पास पहुचा दूसरा रुप्या मैंने मिठाई में खच किया जो यहां काम आ गया और तीस्ते रुपए का मैंने जुवा खेल लिया जो न यहां काम आएगा और न वहां अर्थात परलोग में उनकी बात सुनकर सभी चकित रह गए और अगबर ने बीरबल को बहुत सा इनाम दिया मुझे उमीद है आपको यह कहानी पसंद आई होगी ऐसी और कहानिया सुनने के लिए हमारे चनल को लाइक और सब्सक्राइब करें इस कहानी को जादा से जादा शेयर करें जल्दी मिलते हैं एक और नई कहानी के साथ तक तक के लिए धन्यवाद